अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome to W N N T V dot T V. अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिए और उसके साथ बेल का आइकन है उसको भी प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम अपडेट आपको हमारे चैनल की तरफ से day by day daily basis पे आपको मिल सकें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। So today we are going to cover how to convert Excel file into Word file. आज हम convert uh, करेंगे excel file को word file के अंदर। बेसिकली इसके दो फॉर्मेट्स हैं। इस चीज़ को excel file को word में कन्वर्ट करने के लिए हम दोनों फॉर्मेट्स इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। एक mannual फॉर्मेट है और एक digital automatic फॉर्मेट है। ठीक है, जिस बंदे को जो आसान लगता है वो उस उस तरीके से कर लेगा। ठीक है, तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है, कोई भी पार्ट आपने स्किप नहीं करना बिल्कुल भी। हम दोनों फॉर्मेट्स देखेंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले हमने excel file खोलनी है। excel file में जाके हम लोगों ने ब्लैंक फाइल खोल लेनी है। ठीक है, ब्लैंक फाइल हम लोग खोल लेंगे यहाँ पे excel file के अंदर और कुछ भी हम लोग रैंडमली यहाँ पे जो है ना कुछ भी पेस्ट कर सकते हैं, कोई भी डाटा। Let's suppose मैंने यहाँ पे first name, last name, age और हाइट का एक ये टेबल बनाया। ठीक है, मैंने रैंडमली डाटा जो है वो नेट से उठाया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया मैंने सिंपली। कोई इतना हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है इसको, सिंपली मैंने जो है ना नेट से डाटा उठाया और यहाँ पे ला के पेस्ट कर दिया। ठीक है, आप लोगों को एग्जांपल देने के लिए। तो इसका पहला जो फॉर्मेट है mannual फॉर्मेट। अच्छा, mannual फॉर्मेट में क्या होता है, हम लोगों ने सिंपली जो है ना यहाँ पे जाके कंट्रोल ए को प्रेस करना है। कंट्रोल ए को जैसे ही प्रेस किया तो सारे ही जो हैं वो टेबल जो है ना वो सिलेक्ट हो जाएगा, हमारा सारा का सारा टेबल हमारा सिलेक्ट हो जाएगा excel file के अंदर कंट्रोल ए करने से। ठीक है, और कंट्रोल ए करने के बाद हम लोगों ने कंट्रोल सी को प्रेस करना है। कंट्रोल सी को हम जैसे ही प्रेस करेंगे ना, हमारे जो साइड बॉर्डर्स हैं ना वो मूवमेंट्स के अंदर आ जाएंगे। साइड बॉर्डर्स आप लोग वीडियो के अंदर देख रहे होंगे कि आपको बॉर्डर्स जो है ना मूवमेंट के अंदर नज़र आ रहे होंगे। ठीक है, और ये मूव हो रहे हैं। तो ये इसका मतलब है कि हमारा जो एड्रेस है, हमारा जो कंटेंट है वो कॉपी हो गया। इसके बाद हम लोगों ने word की फ़ाइल खोलनी है। word की फ़ाइल हम लोग खोलेंगे और जाके हम लोगों ने एक ब्लैंक पेज को ओपन करना है। ठीक है, एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद हमारे पास यहाँ पे पेस्ट ऑप्शन हमें नज़र आ रही है हमें। ठीक है, पेस्ट ऑप्शन हमें नज़र आ रही है। पेस्ट ऑप्शन के नीचे हमें डिफरेंट किस्म की ऑप्शन नज़र आ रही है, one two three four and five and six. Six option हमें डिफरेंट सिक्स ऑप्शन नज़र आ रही हैं, डिफरेंट फॉर्मेट्स हैं कि हम किसी भी स्टाइल के फॉर्मेट के अंदर अपना जो है यहाँ पे कंटेंट पेस्ट कर सकते हैं। Let's suppose मैं सेकंड वाला सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे इसने टेबल फॉर्मेट के अंदर मुझे यहाँ पे प्रिंट कर दिया।
मेरा डाटा यहाँ पे प्रिंट हो गया, ठीक है। ये हो गया हमारा mannual तरीका। ये हम लोगों ने मैनुअली जो है ना आ, हम लोगों ने excel से word में हम लोगों ने अपना डाटा जो है ना फेच कर लिया और इस word की फ़ाइल को हम लोग कंट्रोल एस करके सेव कर लेंगे और अपना पाथ डिफाइन कर देंगे हम लोग, ठीक है। और हमारी जो है ना फ़ाइल सेव हो जाएगी और साथ साथ कन्वर्ट भी हो जाएगी excel to word के अंदर। अच्छा, और सेकंड तरीका जो हमारा है, ये एक हमारा लिंक है, ठीक है, डॉक सोसो का, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा ये, ठीक है। तो डॉक सोसो नाम की ये वेबसाइट है, ठीक है, और ये उसका लिंक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने सिंपली यहाँ पे जाके हम लोगों ने सेलेक्ट फ़ाइल को क्लिक करना है और सेलेक्ट फ़ाइल को क्लिक करने के बाद अपनी फ़ाइल को हमने सेलेक्ट कर लेना। ये मेरी excel की फ़ाइल है, इसको मैंने सेलेक्ट किया है और यहाँ पे मेरी फा, मेरा फ़ाइल नेम जो है ना लिखा हुआ नज़र आ रहा है आपकी स्क्रीन पे, आपके सामने आपको फाइल। और अब मैंने कन्वर्ट को प्रेस करना है, convert within a few seconds के अंदर file convert हो जाएगी और हमें डाउनलोड की ऑप्शन दे देगा। डाउनलोड की ऑप्शन को प्रेस करते साथ ही डाउनलोड होने लग जाएगी फ़ाइल और देखें word में डाउनलोड हुई है। तो इसको फिर हम ओपन करके देखते हैं। तो जैसे ही हमने ओपन किया, देखें एक टेबल फॉर्मेट के अंदर जो है ना उसने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। बड़ी ही मैनेजेबल वे में उसने कन्वर्ट किया है हमारी फ़ाइल को, excel की फ़ाइल को word के अंदर, ठीक है, automatic तरीके से। और इसको एडिट का प्रेस करके हम लोग इसको हम फाइल को अपनी एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है, कंटेंट अपना चेंज भी कर सकते हैं। तो जिस बंदे को जो वे कन्वीनियंट है, जो फॉर्मेट कन्वीनियंट है, mannual या लिंक के थ्रू करना, totally up to you, it's totally entirely up to you कि आप लोगों ने किस फॉर्मेट के हिसाब से चलना है, ठीक है। तो आज का टॉपिक हमारा यही था। तो मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।